Sheet No. 18 में question No. 6 क्या question है? Question है कि the potential difference between terminals of a 6V battery is given तो 6V battery का potential difference 7.2 बड़ी अजीबसी बात नहीं है 6V battery तो EMF है और potential difference इसका 6 से कम आना चाहिए लेकिन कितना आया 7.2 आया When it is being charged by a current of 2 ampere What is the internal resistance of the battery? अब एक point को समझते हैं इस question को करने से पहले जो हमने की यह वाला concept किया नहीं कैसे? Suppose करो आपके पास एक battery है यह plus है और यह minus है और internal resistance smaller है ठीक है? तो इसके अंदर आप एक external resistance लगाते हैं कितना? capital R ठीक है? हमने normal काम किया हमने simple यह कहा कि यह positive यह negative current हमेशा positive से निकलता है by default और यहां से होता हुआ वापिस current negative में enter करता है तो battery current को circulate कर रही है और कब तक करेगी? जब तक उसके अंदर energy है energy खतम हो गई current खतम हो जाएगा काम खतम ऐसे ही होता है तो जब बैटरी के positive terminal में से current बाहर निकलता है और negative में enter करता है तो थोड़ी देर के बाद battery खतम हो जाएगी लेकिन आपने देखा होगा कुछ cells ऐसे होते हैं जो फिर से charge हो जाते हैं और कैसे होते हैं या तो उसका कोई adapter होता है जिसमें डाला जाता है उसको कुछ देर के लिए फिर on करते हैं और कई पर सड़ भी जाता है अब क्या इसमें charging में करते क्या हैं Discharging में current positive से बाहर निकलता हुआ negative में enter करते है Charging के अंदर हम उल्टा काम करते हैं Charging के अंदर क्या होता है कि यह आपका positive और यह आपका negative terminal है internal resistance R है positive और negative में current निकलता positive से है और enter negative में करता है पर charging के अंदर Charging के अंदर current को enter करवाया जाता है positive में और negative से बाहर में करता है उल्टा फिनोमन है by nature cell जो है वो positive से negative current देता है लेकिन charging के अंदर उल्टा होता है हम उसके positive terminal में current enter करवाते हैं तो उसमें यह exactly इसकी नेचर के opposite काम हो रहा है इसी हो रहा है अब हुता के अब यह तो वही बात होगी कि मानलो एक सेल है दस वोल्ट का सेल है अगर दस वोल्ट का सेल डिस्चार्ज हो रहा है current बहर निकाल रहा है तो terminal potential difference दस वोल्ट से तो कम ही आएगा नौ, आठ, कुछ भी आएगा depending on internal resistance के लेकिन जब सेल चार्ज हो रहा है तो terminal potential difference दस वोल्ट से जादा आएगा उल्टा काम हो जाता है बिल्क वह आप सोचोंगे कैसे आप बस यह मुझे बताएं कि मेरे पास मानलो कोई वोल्ट या energy दस जूल की energy है और मैंने अपनी energy बाहर निकाल ली है, मैं discharge हो रहा हूं तो मेरे पास अब energy कम मिलेगी आपको लेकिन अगर सोचो में पास 10J की energy और आप बाहर से मुझे energy और प्रवाइड कर रहे हैं तो मेरी energy तो 10J से ऊपर निकलाएगी, excess हो जाएगा तो जब discharging होती है तो terminal potential difference charging के अंदर पहला rule, current हमेशा enter करेगा positive में उल्टा और ऐसा क्यों करेगा भई, ऐसा अपने आप तो करेगा नहीं कि battery तो positive से बाहर निकाल लेगी ये कैसे enter कर गया, charging के लिए आपको एक और battery लेनी पड़ती है, strong battery जो अपने अंदर से current को बहर निकाले, जैसे अगर ये पांच वोल्ट की battery है तो ये कम से कम आपकी battery पांच वोल्ट से जादा हो, strong battery चाहिए ताकि इसका positive current इसमें enter कर सके क्योंकि दो battery जब लगी होगी, strong एक वीक, तो strong वाले के हिसाफ से काम चलेगा, तो current strong निकालेगी और इसमें enter करेगा, तो ये battery क्या होगी? discharge और ये battery simultaneously क्या होगी? charge, एक की energy lose होगी और एक gain करेगा, simple तो इसमें terminal potential difference क्या होगा? E minus IR, लेकिन charging वाली battery में potential, जो terminal potential difference होता है, वो याद रखना क्या होता है? E plus IR, इसमें जादा होता है, उसमें कम होता है, इसमें जादा हो जाता है, right? क्यों? क्योंकि वो पहले discharging में current वो अपना निकाल रहे है, I into IR उसका अपना loss है, current निकालने से को loss हो रहा है I into IR, पर जब वो अराम से बैठी है, बैठी है, हम उसको current दे रहे हैं, तो I into IR potential उसमें add हो रहे है, उसका साइदा हो रहे है उस potential difference का भी, तो यह formula याद रखना है, वैसे मैं इसका प्रूफ किर्चा उपला से करवादूंगा, यह करवा भी सकता हूं अभी, कि इसके अंदर यह जो charging है, और discharging है, उसमें यह formula ऐसे कैसे बनता है, लेकिन आने वाले टाइम में हम question करेंगे, उसके अंदर यह सार आपको समझ में आ जाएगा, जब हम cells, series और parallel में लगाते हैं, उसमें charging, discharging का concept आता है, और अभी यह shortcut याद रहेगा, कि charging में क्या, discharging में क्या, अब आप discharging में, V is equal to E plus IR, भूलना जाना पहीं, ठीक है, तो इसके अंदर question number 6 के अंदर यही तो है, potential difference, यह EMF गिवन है, और यह terminal potential difference गिवन है, यह बढ़ गया, क्योंकि वो क्या कह रहे है, battery क्या हो रही है, charge, और current आपको पता है, what is the internal resistance, तो formula इसमें क्या लगेगा, E plus IR, तो यहां से यह निकालना है, बाकी सारी चीजें से वे गिवन है answer, ठीक है यहां तत, ठीक है यहां तत, clear है, तो next है, 7th question में doubt? 7th question है, बाटरी, जिसकी EMF 2V है, internal resistance गिवन है, तो E गिवन है, small r गिवन है, capital R गिवन है, how many electrons pass through cross section in one second, भई एक बाद बताओ, अगर E पता है, R पता है, और capital R पता है, तो current की value क्या होती है, E divided by sum of external and internal, तो यहां से आप current निकाल लेंगे, current होता क्या है, current होता है, charge divided by time, तो यहां से multiply करके आप charge निकाल लेंगे, charge की value आ गई, charge क्या होता है, N into E, यहां से आप N की value निकाल लेंगे, number of electrons आ जाएंगे, तो point समझ में आ रहा है यहां तक, तो पहले क्या निकलेगा, इसमें current, फिर निकलेगा charge, फिर निकलेगा number of electrons, ठीक, next question number 8 minute out, 8th में, EMF of battery 6 volt है, internal resistance 0.6 है, wire 2.4 है, इस connected two ends of the battery, तो एक diagram बना लो, तो EMF 6 volt है, 6 volt है, और internal resistance इसकी 0.6 ohm है, तो एक wire है, जिसकी resistance कितनी है, 2.4 ohm है, capital R given है, तो calculate current निकालना है, तो एक formula बड़ा असान है, E divided by R plus R, यह पाट आ गया, potential difference between the two terminals of the battery, close circuit, close circuit का मतलब इसमें current बहर आएगा, तो E minus IR answer, second part V is equal to E minus IR answer, ठीक हो गया यहां तक, ठीक, without इसमें, question number 9 में डाउट, question number 10 में डाउट, online clear है, yes sir, yes sir, okay, झाल